रायगड जिले में पुलिस विभाग और नगन निगम ने एक अनूठी पहल की शुरुवात की है इसमें कोरोरा संकटकाल में फसे वैक्तियों की साहता की जाएगी विभाग की और से जारी किये गए नंबर आपकी स्क्रीन के नीचे फ्लैश हो रहे हैं जिसमें कोई भी जरूरतमन्द वैक्ति कॉल या वाट्सप कर पुलिस के बनाएं हेल्प डेस्ट से मदद मांग सकता है राइगर पुलिस की इस पहल का मकसद जिले में हर जरूरतमन्द वैक्ति की मदद करना है गौरी संकर मंदेर, हनमान मंदेर, सुभास चौप इन जगहों में सेट में कई लोग बैठे रहते हैं गरीव लोग इनको न कहीं मांग सकते हैं दुकान बंद होने करना इनको अनाज मिल रहा है इसलिए उनके दौरा दिया गया समागरी को सेवा की देशते सकते हैं राइगर जिले में अभी लगातर अभी लॉगडाउन की प्रक्रिया प्रारम की गई है जिसमें इस बार किसी भी प्रकार से समाज से भी संगठन या दूसरे अन्य एंजियोस को तोयम से खाना बाटने या राशन बाटने के इनको नहीं दी गई है और इसलिए एक बहुत सारे लोगों का फोन भी आ रहे हैं और हमसे कॉंटेट कर रहे हैं कि वो जोरत मंडों को कुछ परदान करना चाहते हैं इसमें सुखीर आसन हो या फिर अन्दे जोरुरित का जो समान हो इस पर से एक पहल की गई है जिसमें एक पुलिस हेल्प डेक्स स्थापना की गई है जिसमें एक डियस्पी 37 भारगा को उसको नुदल अधिकारी बनाया गया है और इसके नंबर भी जारी किये गया है जिसका नंबर है 9479193208 इस नंबर पर जिसको भी कोई अगर समान या समागरी अगर देना चाहते हैं तो इसमें कांटेक्ट कर सकते हैं और साथ ही साथ इनको अगर किसी व्यक्ति को आशकता हो अगर वो जरुरत मन्द हो अगर उचाहते कि इनको उस चीज़े मुहया नहीं हो पा रही है इस नंबर में कांटेक्ट करने से उनके पास कोशिसम करेंगे कि या समान पहुँच जाए तो इसलिए ये पहल की गई है ताकि लॉगडाउन के समय में जो लोग कुछ डोनेट करना चाहते हैं उनके लिए एक समुचित जगा में रहे और एक आदमी रहे जो उनके लगत सतत संपर्ग में रहे उसे प्रकार से जोरत बंदू को भी इस सहता मिल सके है टीसीपी 24 के लिए रायगर से श्रिपाल यादाव की रिपोर्ट